नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. मेष राशि 2019 की बहुत बड़ी खुशखबरी। ज्योतिष के अनुसार किसी भी व्यक्ति की राशि के आधार पर उसके आने वाले कल अर्थात भविष्य के बारे में बहुत हद तक जाना जा सकता है। मेष राशि वाले बहुत ही हिम्मत वाले होते हैं और हर परिस्थिति का सामना अपनी सूझबूझ से करते हैं और बहुत जल्द ही कठिन परिस्थितियों से बाहर भी आ जाते हैं। घुमा फिरा कर बातें करना इन्हें पसंद नहीं। वैसे तो ये शांत दिखाई देते हैं, लेकिन अगर इन्हें किसी बात पर गुस्सा आ जाए तो फिर इनके गुस्से से बचना भी आसान नहीं। साल 2019 में आपकी कोई बड़ी मनोकामना पूरी होने की संभावना बन रही है। यदि आपका कोई महत्वपूर्ण कार्य 2018 में अधूरा रह गया है तो या फिर किसी कारणवश पूरा ना हो सका तो इस साल पूर्ण होने के पूर्ण योग बने हुए हैं। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो इस साल ऑफिस या कार्य क्षेत्र में कुछ ऐसे बदलाव होते नजर आ सकते हैं जो आपकी जिंदगी की दिशा ही बदल कर रख देंगे। विद्यार्थियों को शिक्षा में बड़ी उपलब्धि हासिल होने के योग हैं। हालाँकि छात्र अपने पढ़ाई के प्रति ईमानदार रहें और लक्ष्य पर फोकस करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। प्रतियोगिता परीक्षा में भी आपको बड़ी सफलता मिलने की पूरी संभावना बनी हुई है। साथ ही जो नौकरी करते हैं 2019 के मध्य में वेतन वृद्धि के योग बनने की संभावना बनी हुई है। इस दौरान आपको कोई नया पद या बड़ा पद भी मिल सकता है। जो लोग व्यवसायी हैं उनका व्यवसाय इस समय अच्छा चलेगा। वैसे भी 2019 मेष राशि वालों के लिए अच्छा है। घर परिवार में कुछ नए रिश्ते भी जुड़ सकते हैं और आप कहीं अपने परिवार वालों के साथ अप्रैल, मई, जून के महीने में कहीं घूमने जा सकते हैं। ये तीन महीने बहुत अच्छे हैं। लव लाइफ के लिए यह शानदार रहेगा। जिन जातकों का विवाह में परेशानियां आ रही थी वो परेशानियां 2019 में खत्म होती दिख रही है। साल का अंत होते होते आपको सच्चा प्यार भी मिल सकता है। जमीन जायदाद से जुड़े किसी भी काम को पूरा करने के लिए इसमें बहुत खास है। लेकिन आपको फिजूल खर्चे से बचना चाहिए, क्योंकि अगर आपने ज़्यादा खर्चे किए तो हो सकता है आपको आगे चल के कुछ परेशानियां आए। हाँ, कुछ नया सामान खरीदने के योग तो बने हुए हैं, पैसों की बचत भी कीजिएगा और कोई भी वस्तु बिना मतलब के ना खरीदें। पारिवारिक जीवन आपका हालांकि बहुत अच्छा रहेगा, परिवार के लोग सपोर्ट करेंगे और आपको ज़्यादा लाभ की भी प्राप्ति होगी। एक तरफा सोच आपको परेशानी में डाल सकता है या आप धोखा देने वाले लोगों से दूर रहिए। आपके पारिवारिक जीवन में आपको कुछ जैसे मई जून के महीने में थोड़े बहुत वाद विवाद संभव है। माता पिता के साथ आपके संबंधों में मधुरता आएगी। सामाजिक कार्यों में आपकी रुचि भी बढ़ेगी और भाग्य की प्रबलता से आपके पारिवारिक कार्य भी बनेंगे। परिवार में कोई नया मेहमान आगमन हो सकता है। स्वास्थ्य की दृष्टि से ये साल अच्छा है, लेकिन आंत, लीवर की समस्या से आपको थोड़े से बचने की सलाह दी जाती है और खान पान के प्रति सजग रहिएगा। लव लाइफ की बात करें तो अच्छी रहेगी। प्रेम संबंधों में नव ऊर्जा का संचार होगा और महिला मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा। अगर आप सिंगल हैं तो इस वर्ष कोई बड़ी खुशखबरी मिलेगी।
आपके लिए 2019 का नवंबर का महीना बहुत ही ज़्यादा शुभ है और इस महीने कोई शुभ समाचार की प्राप्ति होगी। आपके लिए शुभ रंग है बैगनी। करियर की दृष्टि से देखें तो इस साल आपको नौकरी के कई मौके मिलेंगे। आपको सही वक्त का इंतजार करना है और अपने सूझबूझ से इन मौक़ों का लाभ उठाना है। बेरोजगारों को नौकरी के अवसर मिलेंगे और जो लोग पहले से नौकरी करते हैं वे नौकरी वो अगर चाहते हैं नौकरी चेंज करना तो ये भी मिलने की संभावना बनी हुई है। अभी तो राहु केतु राशि परिवर्तन कर चुके हैं, शनि केतु के साथ आ गए हैं। वैसे लगभग सभी राशियों के लिए अच्छा है, पर आपके लिए एक उपाय है। अगर आपको लगता है दुविधा की स्थिति है तो इससे बचने के लिए एक पानी वाला नारियल बुधवार की शाम में अपने सर से तीन बार वार कर बहते हुए पानी में फेंक दें। इससे इन स्थिति से आपको छुटकारा मिलेगा। और केतु की कोई समस्या है, परेशानी दे रहा है, तो इससे बचने के लिए रोज नहाने के बाद केसर या हल्दी का तिलक लगाएं। इससे आपके जीवन में शुभता बढ़नी शुरू हो जाएगी। मेष राशि में सूर्य उच्च के होते हैं, इसलिए भगवान सूर्य को प्रणाम करने की आदत डालने आपके लिए शुभ रहेगा। हम फिर मिलेंगे किसी और टॉपिक के साथ। धन्यवाद। हर हर महादेव।